हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ बैशनभी स्वायनेकार मौदहा उत्तर प्रदेश से दोस्तो आज मैं आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर आई हूँ जिसका नाम है चिडिया थी चिडिया ही रह गई मैं मासूम चिडिया थी बिना पंखों की चिडिया ही रह गई मैं मासूम चिडिया थी बिना पंखों की चिडिया ही रह गई थी जिम्मेदारी कंधे पर थी गरीब घर से पर जीने की ख्वाहिस थी अभिमान से निकली थी होटों पर मुस्कान लिये घर से तभी इस चिडिया पर पड़ी नजर सैतान की चीखें गूजती रही इस मासूम जान की मैं मूम की तरह तिल तिल जलती रही जिस्म गलता रहा मैं तडपती रही आखिर मासूम चिडिया थी बिना पंखों की चिडिया ही रह गई जमाना बोला कपड़े चोटे थे कौन बताए मैंने सूट पहना था मेरी कलाई मरोड कर मेरी हट्टियों को कुचला था मेरे जिस्म के हर एक एक हिस्से को सिगरिट से जलाया था क्या करती मैं मासूम चिडिया थी बिना पंखों की चिडिया ही रह गई चिडिया के आशू और चीखें बन रही थी फसाना अब तो मीडिया का काम ही हो गया मजे ले लेकर खबर दिखाना जुआ पे हमेशा मर्दों के गाली महिलाओं के नाम तो सोचो तो सोचो कैसे इस संसार में रुक जाए ये घिनावना काम इसलिए तो मैं चिडिया थी चिडिया ही रह गई मैं मासूम चिडिया थी चिडिया ही रह गई देश की हर नारी को दी गई सोसन नाम की एक बला चीर हरण होता है त्रोपती का यहां पे सदा चाहे घर हो या बाहर हो आग जल रही है देश में चारो तरफ अरे काट दो उंगलिया जो उठें दुपत्ता उतारने को अरे आखिर कब तक यह चिडिया चिडिया ही बनी रहे मैं मासूम चिडिया थी बिना पंखों की चिडिया ही रह गई मैं मासूम चिडिया थी बिना पंखों की चिडिया ही रह गई